जब हम बेनिफिशियल मेडिसिनल प्लांट्स की बात करते हैं तो वर्ल्ड ओवर सबसे पुराने और सबसे फेमस प्लांट्स में से जो मल्टीपल कंट्रीज में मल्टीपल मेडिसिनल सिस्टम्स में हज़ारों सालों से यूज़ हो रहा है वो है aloe vera. इंडिया में aloe vera आयुर्वेद, उनानी, सिद्धा और होम्योपैथी सिस्टम में बहुत एक्सटेंसिवली यूज़ किया जाता है। अगर आप aloe vera का प्लांट देखेंगे तो उसमें आपको लगेगा वो कैक्टस की तरह है, छोटे-छोटे कांटे निकल रहे होते हैं उसकी लीव्स के ऊपर से, बट वो कैक्टस फैमिली का नहीं होता है, वो लिली फैमिली का है। और काफ़ी जगहों पे aloe vera प्लांट को एज अ डेकोरेटिव प्लांट भी यूज़ करते हैं और बेसिकली इसका जो यूज़ होता है वो होता है as a medicinal plant. Aloe vera maximum dry areas में बहुत अच्छा ग्रो करता है। In fact it is said के aloe vera काफ़ी साल तक, ऑलमोस्ट सात साल तक बिना पानी के रह सकता है, क्योंकि ये जो अपने पत्तों के ऊपर जो ड्यू गिरती है ये उसी को एब्जॉर्ब करके इजीली सर्वाइव कर सकता है। जो aloe vera प्लांट है इसका जो ओरिजिनेशन देखा गया है, जहां से सबसे पहले आया था, जो ओरिजिन हुआ था वो था अफ्रीका में, शायद सूडान जो स्टेट है वहां से इसका ओरिजिन हुआ। इसके अलावा जो वर्ल्ड में काफ़ी सारे टेम्परेट और ट्रॉपिकल रीजन्स हैं, जैसे Australia, Barbados, Nigeria, Paraguay, US, इन जगहों पे aloe vera काफ़ी एक्सटेंसिवली ग्रो होता है। उसके अलावा इंडिया में भी ये बहुत एक्सटेंसिव अमाउंट में ग्रो होता है, मल्टीपल स्टेट्स में ये ग्रो किया जाता है और इसको बहुत अमेजिंग तरीके से यूज़ किया जाता है। और अब धीरे-धीरे जैसे जैसे इसके बारे में लोगों को और पता लग रहा है, इसकी नॉलेज और आ रही है, तो इसका यूज़ और एक्सटेंसिव हो रहा है, डिमांड बहुत बढ़ रही है। अगर आप aloe vera की एक लीफ उठाते हैं तो उसमें जनरली तीन लेयर्स होती है। जो बाहर की हरे रंग की लेयर होती है, जो प्रोटेक्टिव लेयर होती है, उसे हम कहते हैं राइंड। जो उसकी बीच की लेयर होती है, जैसे आप aloe vera को खोलेंगे तो एक येलो कलर का उसमें एक चिपचिपा सा सैप होता है, वो बेसिकली लेटेक्स होता है। और जो इनर लेयर होती है वो होता है जो aloe vera का जेल हो। aloe vera का जो मॉडर्न समय में एक्सटेंसिव यूज शुरू हुआ था वो समवेयर फिफ्टीज में शुरू हुआ था, जहाँ से aloe vera बहुत फेमस होना शुरू हुआ। यूज तो हज़ारों सालों से हो रहा है, लेकिन हर एक चीज़ का एक कमर्शियल यूज हम अ, अ, मानते हैं। बेसिकली कुछ डिकेड्स पहले जब वर्ल्ड की मार्केट्स वगैरह ओपन होने लगी, ग्लोबलाइजेशन बढ़ने लगा, तो फिर इन सारी चीज़ों का, बहुत सारे प्लांट्स का और बहुत सारे प्रोडक्ट्स का यूज़ ग्लोबली होने लगा एक प्रॉपर तरीके से। तो जब नाइनटीन फिफ्टीज़ में aloe vera कमर्शियली फेमस होना शुरू हुआ तो ये काफ़ी सारी न्यूट्रिशनल ड्रिंक्स में, एक मॉइस्चराइजर की तरह, काफ़ी सारे कॉस्मेटिक्स में और काफ़ी सारे ओवर द काउंटर ड्रग्स वगैरह में इसको यूज़ किया जाने लगा। कोई भी स्किन में इरिटेशन होती है, माइनर, अ, कट्स या वूंड्स वगैरह होते हैं, उसमें aloe vera का रेडी यूज़ हो सकता है। फॉर एग्जाम्पल अगर, अ, किसी इंसान को कट होता है माइनर सा या बर्न हो जाता है, तो जो aloe vera का जेल होता है वो लीफ को आप फ्रेश कट करिए और उसके अंदर से aloe vera का जो जेल है उसे निकाल के आप वहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। बट मेक श्योर अगर कोई डीप वुंड है, कोई ज़्यादा गहरा घाव है, वहाँ पे अप्लाई नहीं होता। इनफैक्ट काफ़ी हॉस्पिटल्स वगैरह में जो बर्न्स वगैरह होते हैं या रेडिएशन थेरेपी से जो बर्न्स होते हैं उसकी ट्रीटमेंट में ये काम आता है। बिकॉज इसके जेल में एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज होती हैं, तो काफ़ी सारे जो किसी को ब्रूजेस हो गए या स्प्रेन्स वगैरह हो गए उसकी ट्रीटमेंट में ये काम आता है। जो इसकी बीच की लेयर होती है, यानी जो येलो कलर की लेटेक्स की जो लेयर होती है चिपचिपी सी, ठीक है, वो बेसिकली जो जेल है उससे काफ़ी डिफरेंट होती है और उस लेटेक्स का जो यूज़ किया जाता है वो प्राइमरली आता है लैक्सेटिव यूज़ किया जाता है, जैसे कॉन्स्टिपेशन वगैरह का इशू है, ठीक है, उसके लिए ये चीज़ यूज़ होती है। इसलिए एक वार्निंग दी जाती है जिसका लेटेक्स होता है उसका कभी भी यूज़ बच्चों को या प्रेग्नेंट वुमेन को या नर्सिंग मदर्स को नहीं करना चाहिए। स्पेशली जब वुमेन मेंस्ट्रुअल साइकिल्स में होती हैं तो भी उनको इस लेटेक्स से दूर रहना चाहिए। aloe vera की एक बहुत अमेजिंग हिस्ट्री है क्योंकि इसको हज़ारों सालों से डिफरेंट कल्चर्स में डिफरेंट तरीके से यूज़ किया जा रहा है। जो इजिप्शियन क्वीन थी नेफरतिती या क्लियोपैट्रा, वो अपने रेगुलर ब्यूटी रेजीम्स में aloe vera का एक्सटेंसिव यूज करती थी। अलेक्जेंडर द ग्रेट के जो मेंटोर थे एरिस्टोटल, उन्होंने एक बार अलेक्जेंडर को बोला था कि इंडियन ओशन में एक बहुत ही फेमस आइलैंड है, आप उसको कैप्चर करिए। और उसका रीजन था क्योंकि वहां पे जो aloe vera था उसकी ग्रोथ बहुत ज़्यादा थी, तो उस सप्लाई को कैप्चर करने के लिए जो थे अलेक्जेंडर ने वहां पर अटैक किया था। और वो इसलिए था क्योंकि वो जो इतनी अमाउंट ऑफ सप्लाई वहां से मिल रही थी वो उनके वुंडेड सोल्जर्स को ट्रीट करने में काफी हद तक बेनिफिशियल। जो फेमस किंग सोलोमन थे वो भी aloe vera की बहुत सारी मेडिसिनल प्रॉपर्टीज की वैल्यू करते थे और वो खुद का aloe vera ग्रो करते थे, उसका एक्सटेंसिव यूज करते। aloe vera को सबसे पहले पर्शिया और इंडिया में अप्रॉक्सीमेटली 600 बीसी में अरब ट्रैवलर्स लेकर आए। जो अरब थे वो बेसिकली जो aloe vera प्लांट है उसे डेजर्ट लिली के नाम से बुलाते थे क्योंकि इसकी प्रॉपर्टीज बहुत अमेजिंग। तो इट इज़ लाइक जो डेजर्ट में एक लिली की तरह खिला है और हमारे को इतनी बेनिफिशियल प्रॉपर्टीज दे रहा। इनफैक्ट वो इसको पाउडर भी करके यूज किए थे। वो किस तरह, वो अपने बेयर फीट से और हैंड से इसका जो Pulp था, जो इसका जेल होता है उसे निकालते थे और जो उनके बैग्स होते थे, अगर आप उस ज़माने में you know bags देखें वो गोट की स्किन से बने होते थे लेदर, तो वे उसमें बहुत सारा जेल निकाल कर इकट्ठा करते थे, उसको फिर सन में ड्राई करते थे और फिर जब वो पाउडर बन जाता उस पाउडर को यूज किया करते थे। Pliny the Elder, Galen, Celsus और ऐसे बहुत सारे जो फेमस एंशिएंट जो फिजिशियंस हुए हैं वो aloe vera का बहुत एक्सटेंसिव यूज किया करते थे मल्टीपल मेडिकल ट्रीटमेंट्स। जो इंडियन जो मेडिसिन सिस्टम्स हैं जैसे कि आयुर्वेद या यूनानी या सिद्धा, इसमें एलो का यूज सेंचुरी से हो रहा है। एलो को घृत कुमारी भी कहते हैं और जो कुमारी है वो बेसिकली कहाँ से आया, कुमारी यानी यंग गर्ल, क्योंकि जिस तरह एक यंग गर्ल में जो फेमिनिटी होती है, हाई एनर्जी होती है, यूथफुल एनर्जी होती है, कहा जाता है या बिलीव किया जाता है कि aloe vera के रेगुलर कंजम्पशन से ये जो आपकी यूथफुल एनर्जी है या लुक्स हैं ये आपके मेंटेन रहते हैं। एलो का यूज़ आयुर्वेद में टॉनिक की तरह होता है, स्पेशली फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम या उनकी जो प्रॉब्लम्स होती हैं उन प्रॉब्लम्स को क्योर करने के लिए, ट्रीट करने। उसके अलावा constipation, colic disease, skin disease और मल्टीपल इन्फेक्शंस को ट्रीट करने के लिए एलो का यूज आयुर्वेद में और बाकी इंडियन मेडिसिन सिस्टम्स में करा जाता है। मल्टीपल स्किन ट्रीटमेंट जैसे सोरियासिस या एक्जिमा वगैरह को भी ट्रीट करने में aloe vera का बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है, स्पेशली इंडियन मेडिसिन से। जब हम aloe vera की लीफ की बात करते हैं तो रिसर्च में दिखाया गया कि इसमें 75, 75 से भी ज़्यादा न्यूट्रिएंट्स होते हैं, जिसमें अप्रॉक्सीमेटली 200 एक्टिव कंपाउंड्स, जिनमें से approximately 20 minerals, multiple amino acids और काफ़ी सारे विटामिन्स जो है वो पाए जाते हैं। काफ़ी सारे कंपाउंड जैसे मैंने बताया, जिसमें से एक बहुत इंपॉर्टेंट होता है जिसे हम कहते हैं एंथ्राक्विनोन्स, जिसके अंदर काफ़ी पावरफुल एनाल्जेसिक या एंटीबैक्टीरियल एंटीवायरल प्रॉपर्टीज होती हैं, वो aloe vera में पाया जाता है। aloe vera प्लांट की एक बहुत अमेजिंग जो प्रॉपर्टी है वो ये है कि इसके अंदर बहुत मल्टीपल तरह के एंजाइम्स मिलते हैं। एंजाइम बेसिकली प्रोटीन से बनते हैं, प्रोटीन मॉलिक्यूल्स होते हैं जो आपकी बॉडी में काफ़ी सारी जो रिएक्शंस होती हैं उनमें as a catalyst as an agent का रोल प्ले करते हैं। इसीलिए जब ओवरऑल डाइजेशन की हम बात करते हैं, डाइजेस्टिव सिस्टम को इंप्रूव करने की बात करते हैं, फूड को ब्रेक डाउन करने की बात करते हैं और न्यूट्रिएंट जो एब्जॉर्प्शन है उसे इंक्रीज करने की बात करते हैं, तो aloe vera ह्यूमन बॉडी में ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। aloe vera में और बहुत सारे बेनिफिशियल कंपाउंड्स पाए जाते हैं जिसकी वजह से ये मल्टीपल डिजीजेज में बहुत एक्सटेंसिवली यूज होता है। फॉर एग्जाम्पल हमने देखा कि काफी सारे स्मॉल कट्स या ब्रूजेज में ये यूज होता है, काफी सारे एलर्जिक रिएक्शंस में, जो लोग आर्थराइटिस से सफर कर रहे हैं, rheumatic fever, acidity, indigestion, ulcers, small intestines, colon, liver, kidney और पैनक्रियास वगैरह के जो डिजीजेज होते हैं, कोलेस्ट्रॉल लेवल्स को कंट्रोल करना और हार्ट पेशेंट्स वगैरह के लिए, सबके लिए aloe vera एक बहुत ही पावरफुल और वंडरफुल प्लांट। एक बहुत ही अमेजिंग जो प्रॉपर्टी है aloe vera की, एक तो है कि इसमें एंजाइम्स जैसे हमने देखा बहुत अमेजिंग तरीके के मिलते हैं जो बहुत ही रेयर प्रॉपर्टी होती है। दूसरी है कि इसमें मल्टीपल तरीके के एंटीसेप्टिक एजेंट्स मिलते हैं जिसकी वजह से ये काफी सारे इन्फेक्शन वगैरह को ट्रीट करने में काम आता है। सो, इस पर्टिकुलर वीडियो में हमने देखा कि जो अमेजिंग पावरफुल एंशिएंट प्लांट है aloe vera, उसका कैसा वर्ल्ड ओवर हिस्टोरिकली यूज होता है मल्टीपल डिजीजेज में और इसके कितने मल्टीपल बेनिफिट्स हैं, क्या-क्या इसकी प्रॉपर्टीज हैं, क्या-क्या कंपाउंड्स इसमें पाए जाते हैं। इसकी अगली वीडियो में मैं कवर करूंगा aloe vera के 10 सुपर बेनिफिट्स जिससे आप aloe vera को रेगुलरली अपनी लाइफ में यूज कर पाएंगे। इससे पहले कि मैं वीडियो एंड करूं, मैं आपको बताना चाहूंगा कि aloe vera के ऊपर मैंने एक बहुत ही एक्सटेंसिव eBook लिखी है और जैसे मैं आपको हर बार बताता हूं कि जब भी आप वीडियोस देखें उसके बाद मेरे फ्री ब्लॉग्स या आर्टिकल्स या जो मेरी ई बुक्स हैं जो बहुत सस्ती और रीजनेबल प्राइस होती हैं उन्हें ज़रूर लें, उन्हें पढ़ें ताकि आपको जो इन्फॉर्मेशन मैं दे रहा हूँ उससे 10 गुना ज़्यादा इन्फॉर्मेशन उन ई बुक्स में है वो और इन डेप्थ तरीके से आपको मिले। तो उस eBook को आप परचेज कर सकते हैं, वो मेरी वेबसाइट WERSTUPID डॉट कॉम पे अवेलेबल है, उसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ। और ऐसी बहुत सारे अमेजिंग वीडियोस के लिए देखते रहिए WERSTUPID.